हेलो गाइस, जैसा कि मैं अपनी पुरानी वीडियोस में बता चुका हूँ, Call forwarding यानी कि एक ऐसा तरीका जिससे आप अपने number पर आने वाली incoming calls को दूसरे number पर ट्रांसफ़र या फिर फॉरवर्ड कर सकते हैं, जिसे हम Call forwarding करना कहते हैं। Call forwarding करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका तो मैनुअल तरीका, जिसमें हमें वन बाय वन steps को फॉलो करके कॉल फॉरवर्ड या Call Divert स्टार्ट कर सकते हैं। और दूसरा तरीका ये कि हम कॉल फॉरवर्ड करने के लिए USSD Codes का यूज़ कर सकते हैं। अब वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से Call forwarding को एक्टिवेट या deactivate करना चाहते हैं। अगर आपने अपने फ़ोन में Call forwarding स्टार्ट की थी, लेकिन अब उस आप Call forwarding को या Call Divert को deactivate करना चाहते हैं, तो इस video में मैं आप लोगों को एयरटेल सिम के अंदर incoming calls की फॉरवर्डिंग को जो है deactivate करना सिखाऊंगा। अगर आप नहीं जानते हैं तो इस video को पूरा ज़रूर देखें। अभी हम इस video में इसे कॉल फॉरवर्ड को deactivate करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर USSD Code का यूज़ करेंगे। USSD Code यूज़ करने से हमें पूरी steps को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम देख लेते हैं इसका USSD Code क्या है। एक चीज़ का खास ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो है सिर्फ एयरटेल सिम के लिए वर्किंग USSD Codes हैं, जिससे आप incoming calls की कॉल फॉरवर्ड जो है deactivate कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली आपको टाइप करना है hashtag hashtag twenty one hashtag and simply call कर देना है। तो कुछ ही सेकंड में आप यहाँ पर डिस्प्ले पर देख पाएंगे Call forwarding erase successful, यानी कि Call forwarding या Call Divert जो हमने स्टार्ट किया था वो यहाँ पर बंद हो चुका है। अब अगर आप कोई भी व्यक्ति आपके number पर कॉल करेगा तो डायरेक्टली वो आपको ही कॉल रिसीव होगी, ना कि किसी दूसरे number पर। I hope guys आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम एयरटेल सिम में स्टार्ट की गई कॉल फॉरवर्ड या Call Divert को deactivate कर सकते हैं, वो भी सिंपल से USSD Code की help से। गाइस अगर आपको हमारा video पसंद आया है तो हमारी video को लाइक ज़रूर करें और इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Okay guys, bye bye.